Welcome to study 24 Udaipur. आज की इस क्लास में हम मुद्रा का वर्गीकरण या मुद्रा का प्रकार, क्लासिफिकेशन ऑफ मनी या टाइप्स ऑफ मनी के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मुद्रा के वर्गीकरण की अगर हम बात करें तो इनको हम अलग-अलग आधार पे विभाजित कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो हमारा आधार है वो है मॉनेटरी सिस्टम, ठीक है। मौद्रिक प्रणाली की कसौटी के आधार पर मुद्रा को हम कितने भागों में विभाजित कर सकते हैं। अब देखिए, मॉनेटरी सिस्टम, मौद्रिक प्रणाली का मतलब क्या हो गया कि मुद्रा बनाने के लिए किन चीजों का प्रयोग किया गया है, किन वस्तुओं का प्रयोग करके मुद्रा बनाई गई है। मतलब मुद्रा बनाने के लिए मेटल, धातु का प्रयोग किया गया है या पेपर, कागज का प्रयोग किया गया है या अन्य किसी चीज का प्रयोग किया गया है। तो इस आधार पर हम मुद्रा को क्या कर सकते हैं, तीन भागों में विभाजित कर सकते हैं। अगर मुद्रा को किसी धातु के आधार पर बनाया गया है तो वो क्या हो जाएगी, हमारी धातु मुद्रा हो जाएगी, मेटालिक मनी हो जाएगी। अगर मुद्रा बनाने के लिए कागज का प्रयोग किया गया है तो उसको हम कहेंगे कागजी मुद्रा या पेपर मनी। और तीसरा जो प्रकार है इसमें वो कौन सा हो गया, क्रेडिट मनी या साख मुद्रा। तो मौद्रिक प्रणाली के आधार पर मुद्रा को हम क्या कर सकते हैं, तीन भागों में विभाजित कर सकते हैं, धातु मुद्रा, दूसरा कागजी मुद्रा और तीसरा हमारा है साख मुद्रा। अब धातु मुद्रा की अगर हम बात करें तो धातु मुद्रा में जो तीन प्रकार होते हैं, फर्स्ट हमारी है मानक मुद्रा है, स्टैंडर्ड मनी, दूसरा है टोकन मनी, प्रतीक मुद्रा और तीसरा है सहायक मुद्रा। इन तीनों के बारे में आगे हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि जो मेटल मनी होती हैं, धातु मुद्रा होती हैं, उनको हम तीन भागों में विभाजित कर सकते हैं। इसमें आपकी मानक मुद्रा होती है, प्रतीक मुद्रा हो सकती है या फिर प्रतीक मुद्रा की जो सहायक मुद्रा है वो हो सकती है। फिर कागजी मुद्रा अगर हम बात करें, पेपर मनी, तो इनको हम क्या कर सकते हैं, चार भागों में विभाजित कर सकते हैं। फर्स्ट हमारा है प्रतिनिधि मुद्रा, रिप्रेजेंटेटिव मनी, दूसरा हो गया हमारा कन्वर्टेबल, परिवर्तनीय, तीसरा हमारा हो गया अपरिवर्तनीय, इनकन्वर्टेबल, और चौथा हमारा हो गया फिएट मनी या जिसको हिंदी में हम कहते हैं आदेश प्रादिष्ट मुद्रा। और तीसरा हमारा हो गया क्रेडिट मनी, साख मुद्रा, जिसके अंतर्गत हम क्या करते हैं, हमारा चेक हो गया, बिल हो गया, हुंडी या कोई प्रतिज्ञा पत्र हो सकते हैं जो साख के लेन देन के लिए प्रयोग किए जाते हैं। इन सभी के बारे में आगे हम डिस्कस करेंगे। दूसरा जो आधार है क्लासिफिकेशन का, वर्गीकरण का, वो है एक्सेप्टेबिलिटी, स्वीकार्यता, मतलब जो मुद्रा है वो किसके द्वारा जारी की गई है, मुद्रा सरकार के द्वारा जारी की गई है, केंद्रीय बैंक के द्वारा जारी की गई है। तो मुद्रा को जारी करने वाले की प्रकृति के आधार पर अगर हम मुद्रा को वर्गीकृत करेंगे तो उसको हम क्या कहेंगे, स्वीकार्यता कसौटी कहेंगे। और इस आधार पर हम क्या कर सकते हैं, मुद्रा को दो भागों में विभाजित कर सकते हैं। फर्स्ट हमारी होती है वैध मुद्रा, जो सरकार या केंद्रीय बैंक के द्वारा जारी की जाती है और जिसे सभी लोग क्या करते हैं, स्वीकार कर लेते हैं। दूसरी होती है हमारी इलीगल, ठीक है, नॉन लीगल टेंडर मनी, अवैध मुद्रा, ऐसी मुद्रा जो लोग अपनी इच्छा अनुसार स्वीकार करते हैं, उसे सर लोगों के द्वारा, कानून के द्वारा बाध्य नहीं किया जाता है कि वो उनको स्वीकार करे, ठीक है। इन दोनों के बारे में भी आगे हम डिस्कस करेंगे। तो स्वीकार्यता के आधार पर हम मुद्रा को दो भागों में विभाजित कर सकते हैं, लीगल टेंडर वैध मुद्रा और दूसरी हमारी है नॉन लीगल, ठीक है, अवैध मुद्रा। उसके बाद में हमारा जो वर्गीकरण वो है लेखा मुद्रा और वास्तविक मुद्रा, ठीक है। लेखा मुद्रा का मतलब क्या हो गया, इसको भी हम देखेंगे। मुद्रा के रूप में मुद्रा का मूल्य तथा वस्तु के रूप में मुद्रा का मूल्य के मध्य में जो संबंध पाया जाता है उसको हम क्या कहते हैं, लेखा मुद्रा और वास्तविक मुद्रा। और एक हमारा जो वर्गीकरण है, चौथा वर्गीकरण वो है अन्य, ठीक है, जिसमें ऐच्छिक मुद्रा हो सकती है, प्रधान मुद्रा हो सकती है और एक हो सकती है वस्तु मुद्रा, ऑप्शनल मनी, प्रिंसिपल कॉइन और कमोडिटी मनी। अब इन सभी वर्गीकरण के आधार पर हम क्या करते हैं, एक एक मुद्रा को स्पष्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लेते हैं कि जो मानक मुद्रा हमने पढ़ा था, स्टैंडर्ड मनी क्या होती है। तो देखिए मानक मुद्रा जैसे कि हमने पढ़ा था कि ये किसका प्रकार है, धातु मुद्रा का प्रकार है। मतलब धातु के रूप में, धातुओं से अगर हम सिक्कों को बनाते हैं तो मानक मुद्रा जो होती है वो एक तरह से क्या होती है, धातु के रूप में, सिक्कों के रूप में होती है। और ये जो सिक्के होते हैं इन पर जो अंकित मूल्य होता है वो ही उनका वास्तविक मूल्य, मतलब धातु का जो मूल्य होता है। जैसे इस सिक्के को बनाने के लिए जितनी धातु का प्रयोग किया गया है, इस धातु का जो मूल्य है और इसके ऊपर जो लिखा हुआ है माना कि दस रुपए, तो इसका अंकित मूल्य दस रुपए है और इसमें जो धातु लगी हुई है उसका मूल्य भी कितना है, दस रुपए है। मतलब जब अंकित मूल्य धातु मूल्य के बराबर होता है तो इस प्रकार की मुद्रा को हम क्या कहेंगे, स्टैंडर्ड मनी कहेंगे, मानक मुद्रा कहेंगे। अंकित मूल्य और उसमें लगी हुई धातु का मूल्य क्या होता है, बराबर होता है। और ये मानक मुद्रा जो होती है वो किसमें होती है, मुख्य रूप से सिक्कों के रूप में होती हैं। प्राचीन समय में अगर हम भारत में जो सिक्के चलते थे उन सिक्कों की अगर हम बात करें कि ये सोने का सिक्का है, इस पे अगर लिखा हुआ है दस रुपए, इसका मतलब क्या हो गया, इसमें जो सोना लगा हुआ है, जिस धातु से ये बनी हुई है, सोने की भी हो सकती है, चांदी की भी हो सकती है, तो जिस धातु की बनी हुई है उस पर जो अंकित मूल्य है उस धातु का मूल्य भी उतना ही होता है। ठीक है, इस प्रकार की मुद्रा को हम क्या कहते हैं, मानक मुद्रा कहेंगे। दूसरा हमारा है प्रतीक मुद्रा होती है, टोकन मनी। ठीक है, टोकन मनी में क्या होता है, वास्तविक मूल्य जो होता है वो अंकित मूल्य से कम होता है। कि ये सिक्का है, इसके ऊपर लिखा हुआ है दस रुपए, लेकिन इसमें जो धातु लगी हुई है इस धातु का जो वास्तविक मूल्य वो क्या होता है, इस दस रुपए से कम होता है। मतलब इस दस रुपए के सिक्के में जितनी धातु लगी हुई है उस धातु को अगर हम बेचेंगे तो हमारे पास में दस रुपए से कम पैसे आएंगे। कहने का मतलब जब वास्तविक मूल्य अंकित मूल्य से कम होता है तो इस प्रकार की मुद्रा को हम क्या कहेंगे, प्रतीक मुद्रा कहेंगे, टोकन मनी कहेंगे। वर्तमान समय में भारत में जो सिक्के चल रहे हैं, एक रुपए का सिक्का हो गया, दो रुपए का सिक्का है, दस रुपए का सिक्का है, तो इन सिक्कों में जो धातु लगी हुई है उस धातु का जो मूल्य है उस सिक्के के ऊपर अंकित मूल्य से एक तरह से क्या है, कम है। मतलब उस धातु को, उस सिक्के को गला के हम अगर उस धातु को बेचेंगे तो हमारे पास में उतना पैसा नहीं आएगा जितना कि उसके ऊपर लिखा हुआ है। तो इस प्रकार की मुद्रा को हम क्या कहते हैं, प्रतीक मुद्रा कहते हैं। फिर उसके बाद में है सहायक मुद्रा है कि जो प्रतीक मुद्रा है, जैसे कि एक रुपया हो गया हमारा, पांच रुपए हो गया, दस रुपए हो गया, तो प्रतीक मुद्रा की सहायता करने के लिए या छोटे छोटे भुगतानों का पूरा करने के लिए जिस का मुद्रा को काम में लिया जाएगा उसको हम क्या कहते हैं, प्रतीक मुद्रा कहते हैं। जैसे भारत में पहले क्या होता था, एक रुपया दो रुपया है, इनके काम को पूरा करने के लिए और छोटे सिक्के जैसे कि पांच पैसे का हो गया, दस पैसे का हो गया, बीस पैसे का, तो ये जो सिक्के चलते थे पांच पैसे से लेके पच्चीस पैसे तक के जो सिक्के हैं इनको हम सहायक मुद्रा कह सकते हैं। तो ये तीनों जो वर्गीकरण अभी तक हमने देखा था वो किस आधार पर था, धातु मुद्रा था, मेटालिक। फिर दूसरा वर्गीकरण हमने क्या देखा था, कागज, पेपर मनी, ठीक है, जो किसी कागज की बनी होती है। तो इसमें सबसे पहले हमारा कौन सा है, प्रतिनिधि कागज मुद्रा। ठीक है, प्रतिनिधि कागज मुद्रा का मतलब क्या हो गया कि जो नोट या भारत में संदर्भ में अगर हम देखें कागजी मुद्रा एक तरह से क्या है, नोट है। तो जो नोट जारी किए जाते हैं केंद्रीय बैंक या रिजर्व बैंक के द्वारा और उनको जारी करने के पीछे अगर सौ रुपए का नोट अगर जारी किया गया है और इसके पीछे जो गोल्ड, स्वर्ण, सोने का जो कोष रखा जाता है वो भी अगर सौ रुपए के बराबर रखा जाता है तो इस प्रकार की मुद्रा को हम क्या कहेंगे, प्रतिनिधि कागज मुद्रा कहेंगे। ठीक है, यदि पत्र मुद्रा के पीछे सौ प्रतिशत स्वर्ण या कोई भी मूल्यधान मूल्यवान धातु हो सकती है, उसका अगर कोष रखा जाता है, फंड रखा जाता है, ठीक है, यूएसए में अगर हम देखें अमेरिका में, तो 1933 से पहले जो सिक्के चलन में होते थे उसके जो भी केंद्रीय बैंक के द्वारा मुद्रा जारी की जाती थी उसके पीछे 100% स्वर्ण कोष रखे जाते हैं। तो इस प्रकार की मुद्रा किसका उदाहरण होती है, प्रतिनिधि कागज मुद्रा। फिर हमारा है परिवर्तनीय कागज मुद्रा।
ठीक है, परिवर्तनीय कागज मुद्रा का मतलब क्या हो गया, लोगों के पास में जो कागज के रूप में मुद्रा है उस मुद्रा को वो क्या कर सकते हैं, सोने के रूप में, ठीक है, वो क्या कर सकते हैं, उनको बदलवा सकते हैं स्वर्ण के रूप में या सिक्कों के रूप में अगर उस मुद्रा को बदलाया जा सकता है तो इस प्रकार की मुद्रा को हम क्या कहेंगे, परिवर्तनीय कागज मुद्रा कहेंगे। फिर उसके बाद में जो वर्गीकरण वो कौन सा है, अपरिवर्तनीय कागज मुद्रा। ठीक है, ऐसी कागजी मुद्रा जिसको हम क्या कर सकते हैं, सोने के रूप में या सिक्कों के रूप में बदलवा नहीं सकते हैं। ठीक है, और इस प्रकार की मुद्रा को हम क्या कहते हैं, प्रत्यय मुद्रा भी कह सकते हैं। जैसे भारत में जो रिजर्व बैंक है उनके द्वारा जो भी नोट जारी किए जाते हैं, जैसे कि सौ रुपए का नोट है, बीस रुपए का नोट है, पाँच सौ का नोट है, दो हजार का नोट है, तो ये जो कागजी मुद्रा है इसको हम क्या कर सकते हैं, सोने के रूप में नहीं बदलवा सकते, इनको सिक्कों के रूप में हम बदलवा नहीं सकते हैं। इसलिए ये किसके उदाहरण हो गए हमारे, अपरिवर्तनीय कागज मुद्रा के उदाहरण है। तो भारत में केंद्रीय बैंक रिजर्व बैंक के द्वारा जो भी मुद्रा जारी की जाती है वो सारी मुद्रा किसके अंतर्गत हम सम्मिलित कर सकते हैं, अपरिवर्तनीय कागज मुद्रा का उदाहरण हो सकती है। नेक्स्ट हमारा है आदेश या प्रादिष्ट मुद्रा, फिएट मनी। ठीक है, ऐसी मुद्रा जो सरकार के आदेश के द्वारा जारी की जाती है, जो चलन में किस लिए आती है, सरकार के आदेश पर। जैसे किसी देश में कोई संकट की परिस्थिति आ जाती है और संकट की स्थिति में सरकार के द्वारा अगर कोई मुद्रा जारी की जाती है तो इस प्रकार की मुद्रा को हम क्या कहेंगे, आदेश या प्रादेशिक मुद्रा कहते हैं। और यह एक प्रकार से क्या होती है, वैध मुद्रा होती है। ठीक है, क्योंकि ये सरकार के द्वारा जारी की जाती है, कानून के द्वारा जारी की जाती है। जैसे भारत में अगर हम देखें वित्त मंत्रालय के द्वारा एक रुपए का जो नोट जारी किया जाता है वो आदेश या प्रादिष्ट मुद्रा का उदाहरण होता है। और ये जो मुद्रा है वो प्रतिनिधि भी हो सकती है और प्रतीक मुद्रा भी हो सकती है। क्यों? लेकिन साथ में ये क्या है, सरकार के द्वारा जारी की जाती है। ठीक है, तो आदेश या प्रादिष्ट मुद्रा क्या होती है, सरकार की जाती है। फिर अगला जो वर्गीकरण वो है वैध और अवैध मुद्रा। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि वैध मुद्रा, ठीक है, वैध मुद्रा का मतलब क्या हो गया, किसी देश में कानून के द्वारा या वहां की जो सरकार होती है, वहां का जो केंद्रीय बैंक होता है, उसके द्वारा जो भी मुद्रा जारी की जाती है उस मुद्रा को हम क्या कहेंगे, वैध मुद्रा कहेंगे। ठीक है, सरकार या केंद्रीय बैंक के द्वारा जो मुद्रा जारी की जाती है और उस मुद्रा का प्रयोग सरकार के द्वारा या जनता के द्वारा लेन देन के लिए किया जाता है, ऋण चुकाने के लिए प्रयोग किया जाता है और सभी लोग उसको क्या करते हैं, एक तरह से स्वीकार करते हैं, कोई भी उस मुद्रा को लेने के लिए मना नहीं कर सकता है। इस प्रकार की मुद्रा को हम क्या कहेंगे, वैध मुद्रा कहेंगे। और वैध मुद्रा को हम क्या कर सकते हैं, दो भागों में विभाजित कर सकते हैं। फर्स्ट हमारा है सीमित वैध मुद्रा।
लिमिटेड लीगल मनी, ठीक है, तो मतलब लिमिटेड का मतलब क्या हो गया, सीमित का मतलब क्या हो गया, मुद्रा, ऐसी मुद्रा जिसको लोग क्या कर सकते हैं, कानूनी रूप से एक निश्चित सीमा तक भुगतान करने के लिए स्वीकार कर सकते हैं। जैसे भारत में अगर हम देखें, एक पैसे से लेकर 25 पैसे तक के जो सिक्के हैं वो किसका उदाहरण है, वैध, ठीक है, सीमित वैध मुद्रा का उदाहरण है, क्योंकि लोग क्या कर सकते हैं, इस छोटी मुद्रा के द्वारा 25 रुपए तक का जो भुगतान है वो स्वीकार कर सकते थे। तो सीमित वैध मुद्रा का मतलब क्या हो गया, जो सीमित लेन देन के लिए प्रयोग की जा सकती है। और असीमित वैध मुद्रा का मतलब असीमित मात्रा में हम कितना भी लेन देन कर सकते हैं, कानूनी रूप से वो मान्यता प्राप्त होता है। इस प्रकार की मुद्रा को हम क्या कहेंगे, असीमित वैध मुद्रा। जैसे भारत में अगर हम देखें, समस्त प्रकार के जो कागजी नोट हैं, चाहे वो दस रुपए का नोट है, पचास रुपए का नोट है, सौ रुपए का नोट है, तो इन नोटों को सभी लोग एक तरह से क्या कर सकते हैं, असीमित मात्रा में लेन देन करने के लिए प्रयोग कर सकते हैं। ये एक तरह से कानून के द्वारा मान्यता प्राप्त होती है और इनको लेने के लिए कोई व्यक्ति मना नहीं कर सकता है, इसलिए इनको हम वैध मुद्रा कहेंगे। फिर अगला जो वर्गीकरण वो है अवैध मुद्रा, या जिसको हम ऐच्छिक मुद्रा भी कह सकते हैं, ठीक है। अवैध का मतलब क्या हो गया कि ये जो मुद्रा है वो सरकार या केंद्रीय बैंक के द्वारा जारी नहीं की जाती है, या केंद्रीय बैंक या सरकार के द्वारा मंजूरी प्राप्त नहीं होती, मतलब लोग अपनी इच्छा के इच्छा अनुसार ऐसी मुद्रा को स्वीकार करते हैं, ठीक है। लोगों को स्वीकार करने के लिए कानूनी रूप से कोई बाध्यता नहीं होती है, इसलिए इसको हम ऐच्छिक मनी भी कह सकते हैं। जैसे कि आप बैंक में जाके एफडी कराते हो, सावधि जमा हो गई, जैसे बॉन्ड हो गए, प्रतिभूतियां हो गई, कोई बीमा पॉलिसी है, तो ये लोग क्या करते हैं, अपनी इच्छा के इच्छा अनुसार खरीदते हैं, ठीक है। इनके ऊपर किसी प्रकार का सरकार का दबाव नहीं होता है, केंद्रीय बैंक का किसी प्रकार का कोई दबाव नहीं होता है। लोग इन चीजों को, चाहे वो डिबेंचर है, पोस्ट ऑफिस पत्र हो गया आपका, बीमा पॉलिसी हो गई, तो ये लोग क्या करते हैं, अपनी इच्छा इच्छा अनुसार स्वीकार करते हैं, इसलिए इसको अपन क्या कहते हैं, ऐच्छिक मनी। फिर अगला जो वर्गीकरण वो है वास्तविक मुद्रा, ठीक है। वास्तविक मुद्रा का मतलब क्या हो गया, किसी देश में वास्तव में चलन में जो भी मुद्रा होती है वस्तुओं का लेन देन करने के लिए, ठीक है, हम कोई भी चीज खरीदते हैं उसके लिए कीमत का भुगतान करते हैं या हमको उधार लेना है तो उसके लिए हम वास्तव में जिस मुद्रा का प्रयोग करते हैं उसको हम क्या कहते हैं, वास्तविक मुद्रा। तो वास्तविक मुद्रा का मतलब क्या हो गया, किसी देश में चलन में लेन देन करने के लिए जो भी मुद्रा प्रचलित होती है, क्रय शक्ति का हस्तांतरण करने के लिए, क्रय शक्ति का संचय करने के लिए। भारत में समस्त प्रकार के जो नोट हैं, सिक्के हैं, ठीक है, वो किसका उदाहरण है, वास्तविक मुद्रा का उदाहरण है। जैसे अमेरिका में हम देखते हैं डॉलर चलता है, तो ये वहां की एक तरह से क्या है, वास्तविक मुद्रा है।
फिर अगला जो वर्गीकरण वो है हिसाब की मुद्रा, मनी ऑफ अकाउंट, ठीक है। हिसाब की मुद्रा का मतलब जिस देश में जितने भी प्रकार के लेन देन होते हैं उन लेन देनों को जिस मुद्रा में रखा जाता है, उन लेन देनों का हिसाब जिस मुद्रा में रखा जाता है उसको हम क्या कहते हैं, हिसाब की मुद्रा कहते हैं, ठीक है। और वास्तव में भारत में अगर हम देखें तो हिसाब की मुद्रा और चलन में जो मुद्रा है वो दोनों एक ही है, लेकिन ऐसा होना कोई आवश्यक नहीं है। मतलब जो वास्तविक मुद्रा होती है वो हिसाब की मुद्रा होती है, लेकिन ऐसा होना कोई जरूरी नहीं है। वास्तविक मुद्रा जो होती है वो हिसाब की मुद्रा से कभी-कभी अलग भी हो सकती हैं। जैसे कुछ उदाहरण अगर हम देखें, प्रथम विश्व युद्ध के बाद अगर हम देखें जनवरी में, जर्मनी में, तो 1923 में वहां पे क्या होता था, हिसाब की जो मुद्रा थी वो अलग थी। हिसाब के लिए वो डॉलर या फ्रैंक का प्रयोग करते थे, जबकि वहां की जो वास्तविक मुद्रा थी लेन देन करने के लिए वो क्या करते थे, मार्क, ठीक है, इस मुद्रा का प्रयोग करते थे। फिर अंतिम जो वर्गीकरण हमारा वह है वस्तु मुद्रा, ठीक है। प्राचीन समय की अगर हम बात करें तो लोग क्या करते थे, अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए, अपने विनिमय को पूरा करने के लिए क्या करते थे, कोई भी वस्तु होती थी उसका लेन देन करने के लिए प्रयोग किया जाता था। तो किसी भी प्रकार की वस्तु हो सकती है, ठीक है, वो अनाज के रूप में हो सकती है, किसी धातु सोने चांदी के रूप में हो सकती है, मोती मूंगा सीप, ठीक है, ये विभिन्न प्रकार के वस्तुएं हैं जिनका प्रयोग प्राचीन समय में लेन देन करने के लिए प्रयोग किया जाता था। तो जनता, लोग अपनी सुविधा के लिए जिसे मुद्रा का दर्जा दे देते हैं, इस प्रकार उस मुद्रा को हम क्या कहते हैं, वस्तु मुद्रा कहते हैं। तो आज की क्लास में इतना ही, थैंक यू।